पंद्रह सालों से रोज नाग आकर करता है शिवजी की पूजा किसी मनुष्य द्वारा देवी देवताओं की आराधना करना एक सद गुण माना जाता है लेकिन अगर यही गुण किसी पशू या अन्य जीव में दिखाई दे तो इसे किसी आश्चर्य से कम नहीं समझा जाता पौरानिक माननिताओं के अनुसार भगवान शिव को नाग बहुत प्रीय है वे गले में हार के स्थान पर नाग को ही धरन करते हैं भारत में भी नाग पंच्मी के दिन नागों की पूजा की जाती है भगवान विष्णु शेश नाग की शैया पर शैन करते हैं क्या भगव पुनहा इस प्रश्ण पर चिंतन के लिए विवश कर देती हैं, उत्तर प्रदेश के आगरा के पास स्थित एक गांव है, सलेमबाद, गांव में एक प्राचीन शिव मंदिर है, स्थानी ये लोगों का कहना है कि यहां पिछले करीब 15 वर्षों से एक नाग रोज आकर भगव पान शिव की पुजा अर्चना करता है, इस मंदिर में दूर दूर से श्रद्धालू शिव जी की पूजा करने आते हैं, लेकिन नाग का इस तरह आना जिद्ग्यासा का विशे बना हुआ है, यह नाग रोज मंदिर में आता है और करीब 5 घंटे तक यहां रुकता है, आसपास के गांवो में भी इस नाग की चर्चा है, इस से श्रद्धालू को कोई भय नहीं है और ना इसने कभी किसी को नुकसान पहुचाया, हालांकि नाग के मंदिर में प्रवेश करने के बाद मंदिर के द्वार बंद कर दिये जाते हैं, इस दौरान कोई और व्यक्ती म मंदिर में प्रवेश नहीं करता, तीन बजने के बाद नाग वहां से चला जाता है, उसके बाद ही लोग मंदिर में भगवान भोले नाथ के दर्शन करने जाते हैं, किसी सर्प का इतनी लंबी अवध्धि से रोज, मंदिर में आकर शिवलिंग के पास रुखने को, यहां क कि लोग आश्चर्र से ज्यादा श्रद्धा का विशय मानते हैं, अगर आप भी भोले नाथ के सच्चे भक्त हैं, तो कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें, माना जाता है कि जो भी व्यक्ति इस मंदिर में दर्शन करने के लिए आता है, उसकी सारी मनोकामना पूरी हो के लिए आता है।